अब बुलिडिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से देरा सच्चा सौदा के प्रमुक गुर्मित सिंग राम रहीम के खिलाफ साध्वी यौन प्रकण मामले में पंच्छकुला के स्पेशल सीवियाई कोट में कभी भी फैसला सकता है फैसला आज आना है इस मामले में सुनवाई को देखते हुए पंचाब में हाई अलर्ट भी कर दिया गया है आज ही पंचाब के डीजीपी सुरेश अरोडा केंद्रियाग्री सचेफ से मुलाकात करने के लिए दिल्ली के लिए रवाना हो गया है पंचाब में केंद्र से थाई सो पैरा मिलिटरी फोर्सिस की कम्पनिया भी मांगी है थोड़ी देर बाद ये फैसला आ सकता है देरा सच्चा सौदा के प्रमुक हैं राम रहीम और सीवियाई कोट थोड़ी देर में यौन शुशन के मामले में फैसला सुना सकता है अगर फैसला बाबा राम रहीम के खिलाफ आता है तो कहीं न कहीं सुरक्षा बड़ा मुद्दा हो सकता है पंजाब और तरग्याना दोनों में पंजगुला का सीवियाई कोट है जहां पर यह सुनवाई चल रही है थोड़ी देर बाद ही सीवियाई अपना फैसला सुनाएगी पिजाब के ग्रीव मंत्री ने इससे सलसले में वहाँ पे पैरा मिलिट्रिफ फोसिस की मान भी कर दी है दो हजार दो का ये मामला है बाबा राम रहीम पे साद्वियों के साथ यौन शोशन के आरोप लगया थे चले इस खबर पर और ज़रा जानकारी के लिए सीधा रुकते हैं हमारे संबारता विशाल अंग्रीश का विशाल पताएं कितनी देर में ये फैसला आ सकता है कही न कही अदालत जिस तरह से तेजी से मामले की सुनवाई भी कर रही है तो फैसला आ सकता है इसी के लिए जो पंजाब के डीजी पी हैं सुरेश रुड़ा वो दिली रुवाना हो गए हैं और चार बजे उनकी मुलाकात है केंड्रिय अग्रेस सचिव के साथ उनकी बैट पंजाब और पट्याला में करती गई है और इसी जो तीन कमांडो कमपनीज है उस पर भी कही न कहीं सरकार फैसला ले सकती है पंजाब पुलिस फैसला ले सकती है और पूरी तरह अलर्ट के उपर रखा गया है पंजाब बड़ा सवाल यही है विशाल की देरा सच्चा सौदा के जो समर्थक हैं उनके संक्या बहुत जादा है लाखों में आजारों में है और अगर फैसला बाबार राम रहीम के खिलाफ आता है तो सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा पंजाब में बन सकती है क्योंकि इससे पहले में डेरा समर्थकों किया और लाखों की दादाब में है और इस समय जब सिस्था में जो डेरा पर मुद्दा से गुरुमीत राम रहीम उनका जनम जन्दी बनाया जा रहा है तो काफी बड़ा मसला लाएंड और का पैदा होगा और फुरक्षा का भी पैदा हो सकता है बहुत बहुत शुक्रिया विशाल इस तमाम जनकारी के लिए